हेलो व्रैंज चेक बॉस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज मैं और एक पोड़क लाया हूँ इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सकाइब कर दिजिएगा और लाइक एंड कॉमेंट भी कर देना तो शुरू करते हैं पिछले पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को साब वर एंप्लिफार की बारे में बताया था अब मैं साब वर बोक्स की बारे में आप लोगों को पूरा डिटेल बताऊंगा पहले उस वीडियो के कुछ जलक आप देखिए यह दिखिए दोनों एक साथ ए साब वर बोक्स और ए है साब वर एंप्लिफार जो टेस्टिंग हो रहा है अच्छे तरीके से दिखिए हाँ आप दिखिए साब वर बोक्स बहुत ही अच्छा दिख रहा है यहां से भी दिखिए इसके डीजैन और यहां से भी दिखिए इसका स्टाइल यह दिखिए यह साब वर बोक्स सोनी कंपानी का तेरे शुवाट का बहुत ही जवर्दस स्पिकर है लोफिकिंशी वाला जो बीच से लेकर दोश्वार्ट से साउंड प्रेडूस करता है बहुत ही ज़्यादा प्रेडूस करता है बहुत ही ज़्यादा है यह दिखिए यह लोग के गील लगा हुआ है जो स्पिकर के सिप्टी के लिए दिखिए बहुत ही हाड़ है बहुत ही हाड़ है और यह दो पोड लागा हुआ हावा निकलने के लिए यह दिखिए यह दो पोड इसमेत हावा निकला लागा और यह दिखिए बहुत ही आच्छा फिनिशिंग है और यह दिखिए चार उतर रहे हैं यह है सुनी को पाने के स्पिकर और इसको लगाने के लिए जिखिए देश को लगता है एक दो तीन चार पार्च छे शात आठ नो तस एक दो तीन चार पार्च छे सेफ्टी के लिए जो गील लगा हूँ है इसमें आर्ट को लगता है यह डीजैन मैंने खुट किया है आप चाहिए तो कुछ भी डीजैन किर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे इस बीस बैलो में मैंने एक लडी लगा हूँ है जो जलता है तो दिखने में बहुत ही आच्छा लग रहा है अच्छा लगता है यह दिखें दोसको यहाँ पर भी दोसको यहाँ पर भी दोसको और यहाँ पर भी दोसको टूटेल आर्ट को लगता है इस गील को लगाने के लि बहुत ही हाड है और देखिए पीजी की तरह मैंने होल्केर के दो वैरल बहार निकले इदेखिए साब उपर 380W का आर्मेस पाउर एदेखिए स्पिकर का लाइन मैंने छोटा सा टामिनल लगा हुआ है यह टामिनल आपको लुकेल मार्केर से में जो मिल जाएगा यह छोटा सा टामिनल ले एड़ी लैट के लिए एदेखिए आपको दिखा दा रहा है एदेखिए गिल की बीच बारे में एदेखिए बाला है इस बीच में एक छोटा सा एड़ी लगा हुआ है जो जलने के बाद बहुत ही आच्छा दिखते है आप चाहिए तो जलेए या फिन न जला है आपकी बर्दी एदेखिए एचोटा बटमिल मानस प्लास का आई देखिए मानस प्लास यह बारबूल में जलता है वह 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 लिटी और यह वहला स्पीकर के टमिल है देखिए कितना बारा है पहला आप देखिए स्पीकर का साइज बारा इच का है और पोट का साइज है यह दिखिए इस गोल का साइज है तीन इच का है यह बाला भी तीन इच का और अंदी की तरफ जो घह रही होता है इसका लंबाई लगबग 6 इच का है और यह भी 6 इच का है दोनों बराबर और पोट की भार की तरफ मैंने लगड़ का एक गोल रिंग लगा हुआ है सुन्दता के लिए यह दिखिए इस रिंग की बेज़े से बहुत ही अच्छा लुक मिल रहा है यह दिखिए इसको लगड़ने के बाद इस गोल का साज है लगड़ शारे चारेंज देवला भी शारे चारेंज का है यह दिखिए इस गोल को मैंने मना मतला पोट को मैंने ब्लेक कला किया है अब मैं ब्लेक की पूचा के बार में आपको बताता हूं यह दिखिए इसके उचा ही लगड़ अठरा प्वेंट फाइब इसका है यह दिखिए आटरा प्वेंट फाइब इसका उचा ही और बोस का चौराई 14.25 का है और पीछ की तरह रुजा लंबा है इसके इसका साइब 20 इंच का है बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत है नीची की तरह देखिए और चार पेल लागा हुए छोबाँ चोटबाँ यह दिखिए एलम में लगा हुए रावर का है यह पेर को आप ओटो मुवल दुखन से आप जो मिल जाएगा यह दिखिए बहुत ही भरिया लूक है इसको बारने के लिए मैंने 19 mm का प्लाइवड इत्वाल किया है और जोडने के लिए वाटरपूप ग्लो और प्लो का इत्वाल किया है और फोर्म में का मैंने आलक सालागा है इसको भी जोडने के लिए वाटरप्रूप ग्लो का इत्वाल किया है और हाँ बोस की जाजा लंबा होने की कारण इसका बीश बैले में मैंने आलक से चार लक्ड़ का इत्वाल किया है इसकी भी जोनने के लिए मैंने आटा का इस्तिमल के है इससे बॉक्स बहुत ही हाट बनता है क्योंकि इसकी बाइब्रेशन इतना जाधा है जो बॉक्स कापने लगेगा इस करेंट से मैंने इसकी बीच बैले में लगली लगा हुआ है इस फॉर्मेगे का डिजाइन बहुत ही आच्छा है आज के लिए इतना ही अगले बाइले वीडियो में में लगाता हुआ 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 है हुआ हुआ हुआ